दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपका अपना TECHNICAL SHOP YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में मैं अनु, अपना अनुभव आपके साथ साझा करूंगा। तो आइए चलते हैं कि किस तरह आप अपने घर पर बेकार पड़ी वस्तुओं को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये कुकर जब अंदर से प्रेशर बनाता है, कंप्रेसर बनाता है, तो यहाँ से रबड़ की जगह से लीकेज होने लगता है। लीकेज होने का मेन कारण है पहला कि रबड़ भी ख़राब हो सकता है, और दूसरा ढक्कन का जो आप साइड देख रहे हैं जगह-जगह पचक गया है, टेढ़ा हो गया है, ये भी कारण है। और तीसरा सबसे महत्वपूर्ण, ढक्कन का ऊपरी जो साइज होता है कुकर का, इसका मुंह फैल जाता है। अंदर कंप्रेसर जब बनता है कुकर के भीतर खाना बनाते वक्त कंप्रेसर कुकर कमज़ोर हो जाने के चलते कंप्रेसर धीरे-धीरे बॉडी को फैलाता रहता है, मुंह को बड़ा कर देता है, जिसकी वजह से अंदर कंप्रेसर नहीं बन पाता, चारों तरफ से गैस बाहर निकल जाता है। तो इसको ठीक करने के लिए किस प्रकार इसको डाई की मदद से सही किया जाएगा, आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो आप वीडियो में देख सकते हैं किस प्रकार एक हथौड़ी की मदद से जो इसका बाहरी किनारा जो है ये फैल चुका है, इसको अंदर की तरह दबाया जा रहा है। आप लोहे की हथौड़ी और लकड़ी की हथौड़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लकड़ी के हथौड़ी में ये होता है फ़ायदा, कुकर का जो चारों तरफ का जो मुंह होता है जिसमें आप ढक्कन अंदर डालते हैं, वो ख़राब नहीं होता। लकड़ी के हथौड़ी में यही सबसे अच्छा फ़ायदा है।
आप लकड़ी की हथौड़ी से चारों तरफ इसको आप बना लीजिए हल्के हल्के, ज़्यादा ये देखिए आप हथौड़ी की मदद से आप इसको किस तरह, पहले ये मुंह जो था इसका फाँक था कि रबड़ अब बाहर निकल जाएगा, लेकिन ये डाई जब की मदद से इसका जो मुंह है गोल हो गया। अब इसको सीधा करने के लिए प्लेट को अंदर डाला जाएगा और जो प्लेट जो है अंदर डालने के बावजूद इसको आप टाइट करेंगे। जब टाइट करेंगे तो ये जो लोहे का जो प्लेट है ये ऊपर आएगा, ऊपर आएगा तो ये ढक्कन को और बॉडी को मिलान कर देगा, जिससे आपका लीकेज पूरा का पूरा बंद हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस वीडियो में किस तरह इस प्लेट को, डाई को इसमें टाइट कर दिया गया। अब इसके नीचे और ऊपर लकड़ी की हथौड़ी के मदद से चारों तरफ धीरे-धीरे इसको ठोका जाएगा। ठोकने के साथ-साथ इसको टाइट भी करना पड़ता है। टाइट करते रहिए और ठोकते रहिए, जिससे आपका ये चारों तरफ का जो किनारा है ये आपका बराबर हो जाएगा। तो दोस्तों, TECHNICAL SHOP channel में आपको किस प्रकार कुकर के लीकेज को ठीक करने की विधि बताया जा रहा है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो तो कमेंट करिए, लाइक करिए और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। आप भी जुगाड़ू हथियार की मदद से आप भी अपने घर पर एक छोटे-मोटे कारीगर बन सकते हैं।
तो इसका जो चारों तरफ का फ्रेम है, लकड़ी की हथौड़ी के ठोकने के बाद ये इसका चारों तरफ का जो रिंग पूरा एकदम बराबर हो चुका है। उसके बाद ढक्कन को लगा के चेक किया जाएगा कि ये कितना सही है। तो ढक्कन को लगाने से पहले आप ढक्कन में देख सकते हैं कि कुकर का जो ढक्कन कभी-कभी खाना बनाते वक्त धोते समय गिर जाने के वजह से जो बाहरी किनारा है वो टेढ़ा हो जाता है। जैसे आप ये देख सकते हैं, जहाँ पे ये रबड़ लगता है बाहरी किनारा, ये टेढ़ा हो जाता है। तो आप इस प्रकार ये आपका ये हो गया, सुम्मी हो गया। इसको हमने जुगाड़ से बनाया है कुकर को ढक्कन को ठीक करने के लिए, क्योंकि कुछ औजारें मार्केट में नहीं मिल सक मिल पाता है। तो इसके लिए आप आपको ये घर पर ही बनाना पड़ता है। आप चारों तरफ धीरे-धीरे छेनी के मदद से इसको आप जो रबड़ लगाने की जगह है इसको सीधा कर लें। अगर ये आपका टेढ़ा रहेगा किनारा तो यहाँ से गैस लीकेज करता रहेगा। तो इसको सही करना सबसे पहले ज़रूरी है। तो दोस्तों, अगले वीडियो में आपको और अच्छे तरह से हम समझाने का प्रयास करेंगे। इस वीडियो में भूल चूक जो हमसे हुई है अगले वीडियो में सुधारने का पूरा प्रयास करेंगे कि आपको भी अच्छी तरह से समझ में आ जाए कि किस प्रकार कुकर खाना बनाते वक्त गैस नहीं बन पाता, अंदर की हवा बाहर निकल जाती है, किन किन कारणों से हो सकता है ये कमी।
आप एक बालू पेपर लेके जब आप छेनी के मदद से इसको आप बाहरी किनारा सही कर कर रहे होते हैं तो अक्सर क्या होता है कि छेनी का उस पर दाग लग जाता है। तो आप एक बालू पेपर के मदद से उसको बाहरी किनारा को साफ़ कर लीजिएगा और उसके बाद ये नीचे भी इसको बालू पेपर से रगड़ना पड़ता है, क्योंकि जब आप डाई वाला जो प्लेट आप अंदर लगाते हैं और ऊपर से हथौड़ी, लोहे और लकड़ी की हथौड़ी से जब ठोकते हैं तो नीचे क्या होता है कि एक लकीर बन जाती है कहीं-कहीं। तो इसको साफ़ करने के लिए बाल, बालू पेपर की आवश्यकता पड़ती है। तो ये आप चेक करने के लिए इसको हवा दिया जाएगा कि ये सही तरह से डाई लगा है कि नहीं। तो पहले इसको नेजल, नेजुल में हवा भर रहे हैं और ये ये पूरी तरह से सही हो गया। तो दोस्तों, TECHNICAL SHOP channel में इसी तरह आपको वीडियो बना के समझा के बताते रहेंगे। तो दोस्तों, फिर आपसे हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दें। धन्यवाद।